हाय फ्रेंड्स, देखते हैं question. Construct a rhombus the length of whose diagonals are 6 centimetre and 8 centimetre. देखो, आपको एक rhombus construct करना है जिसका डाटा दिया हुआ है और rhombus के दोनों diagonals के वैल्यू दिया हुआ है, दोनों diagonals के rhombus के दोनों diagonals के लेंथ की वैल्यू दिया हुआ है, जो कि एक 6 सेंटीमीटर है, दूसरा 8 सेंटीमीटर है। तो आप rhombus की एक प्रॉपर्टी जानते हो कि rhombus की जो डायगोनल होता है एक दूसरे को परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करता है। इसका मतलब देखो, मान लेते हैं, यहाँ समझो, मान लेते हैं कि ए बी एक हमारा डायगोनल है, ठीक है, ए बी क्या है, एक rhombus का डायगोनल है। तो ये जो सी डी जो, जो सी डी डायगोनल है, समझना, ये सी डी जो डायगोनल है, ये सी डी डायगोनल है, वह क्या करता है, ए बी को टू इक्वल पार्ट में, मान लेते हैं ये वो ओ पॉइंट है, ठीक है, तो that means A O equal हो जाएगा बी ओ के इक्वल होगा। और सेम जो है सिमिलरली ए बी जो डायगोनल है, ए बी डायगोनल है, वह सी डी डायगोनल को half equal part, that means आपका O D equal to O C हो जाएगा। और ये दोनों diagonals एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे, एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे, एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगे, ठीक है, समझ रहे हो ना बात, वही चीज़, ठीक है। तो सबसे पहले इसका रफ स्केच तैयार करते हैं, ठीक है। तो देखो, तो हमने क्या करेंगे, सबसे पहले 8 सेंटीमीटर का एक डायगोनल्स है, मान लेते हैं हमारा 8 सेंटीमीटर का यह डायगोनल है, ठीक है। ये मान लेते हैं हमारा क्या है, ए सी एक डायगोनल है जिसका लेंथ है 8 सेंटीमीटर, समझना। तो हमारा ये जो, ये मान लो ए सी मान लो, ठीक है, क्या दिक्कत ना हो, ए सी हो गया और ये आपका बी डी हो जाए, ठीक है, दिक्कत ना हो, ठीक है, ए सी और बी डी। तो ए सी डायगोनल जो है, ए सी डायगोनल को ये बी सी जो B A B D diagonal है, बी और ये बी और ये डी है, मानो ना, चलो ना, कोई दिक्कत नहीं है, ए सी डायगोनल है और ये B D A C diagonal को बी डी डायगोनल क्या करता है, बाइसेक्ट करता है, समझना बात को, क्वेश्चन को। तो ए सी डायगोनल कितना है आपका 8 सेंटीमीटर का, मान लेते हैं ये 8 सेंटीमीटर का। तो जो बी डी डायगोनल है, इस डायगोनल क्या करेगा, ए सी डायगोनल को बाइसेक्ट करेगा, ठीक है। तो, तो हमको क्या करना है, इस ए सी का बाइसेक्टर निकालना है। क्या निकालना है, ए सी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर निकालना है। क्यों परपेंडिकुलर बाइसेक्टर क्यों, क्योंकि ए सी जो होता है, ए सी जो है, ये बी डी जो है, ए सी को, ए सी को परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करता है। That means ए सी और बी डी के बीच में कितना एंगल, 90 डिग्री। इसका मतलब जो है, हम अगर हम ए सी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर निकाल लेंगे तो हमारा क्या होगा, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर निकालेंगे तो हमारा अनदर diagonals मिल जाएगा। तो चलो, तो हम क्या करेंगे, देखो तो ए जो है, ये पॉइंट है, इससे ए के ए सी के हाफ से ज़्यादा क्या करेंगे, एक रेडियस लेके ए सी के हाफ से ज़्यादा, ए सी जो है ए सी से हाफ से ज़्यादा एज ए रेडियस लेके हम क्या करेंगे, एक आर कट करेंगे, ठीक है। मान लेते हैं यहाँ पे आर कहीं कट जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, फिर जो है एक यहाँ पे सी को एज सेंटर लेके सेम रेडियस का एक आर कट करेंगे, तो यहाँ पे आर कट हो गया। उसके बाद देखो हम क्या करेंगे कि जो अब ए को एज अ उसी तरह सेम सेंटर लेके अब नीचे की तरह सेम रेडियस का एक आर कट करेंगे, ठीक है, एक आर कट के। उसी तरह सी को एज सेंटर लेके हम सेम रेडियस का एक आर कट करेंगे, जहाँ पे कट होगा तो ये हमारा क्या हो जाएगा, बी डी लाइन हो जाएगा, बी डी लाइन हो जाएगा। That means ये हमारा बी हो गया और ये हमारा डी हो गया, ठीक है। अब देख लेंगे कि, कि हमारा लेंथ जो है टोटल ए सी है, ठीक है। तो ए सी हो तो that means ये हमारा फोर हो जाएगा, ये भी फोर हो जाएगा, और ये हमारा कितना था, सिक्स था, that means ये भी थ्री हो जाएगा, ये भी थ्री हो जाएगा। तो अगर थ्री है तो इसको एंड then इसको ज्वाइन कर देंगे। देखो ये हमारा रफ स्केच है, अगर थोड़ा सा इसमें गलत हो जाए तो कोई बात नहीं, अब हम उसको स्केल से जो स्केल से पूरा एक्यूरेट डाटा के साथ बनाएंगे, ठीक है। तो चलो इसका कंस्ट्रक्ट करते हैं। एज अ रफ हम लोग समझ गए कि ऐसे बनता है, बस इसमें कुछ नहीं है, ठीक है। तो सबसे क-, क्या करेंगे, सबसे पहले हम एसी को ड्रॉ करेंगे। एसी लाइन सेगमेंट कितना है, तो एसी जो आपका एट है, ठीक है। तो देखो अब, अब देखो कितना आसानी से मैं आपको समझाता हूँ इस क्वेश्चन को। देखो कितना है, एट है ना, तो चलो एट ही लेते हैं, क्या बात है, एट ले लो, टेन ले लो, सिक्स ले लो, सेवन ले लो, जो मन करे जो ले लो, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, ये मान लेते हैं ए है और ये हमारा सी है, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं कि rhombus की डायगोनल जो होता है क्या होता है, एक दूसरे के परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करते हैं। That means जो है अगर एसी डायगोनल है, वह एसी डायगोनल जो है ये बीडी डायगोनल क्या करेगा, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होगा, या ये बीडी डायगोनल जो होता है एसी डायगोनल को दो भाग में बांट देगा, ठीक है। समझते हो नो, मतलब दो भाग में बांट देगा, जैसे हमारे पास दो चॉकलेट, एक चॉकलेट इसे दे देगा, एक चॉकलेट एक, मतलब हाफ इक्वली बांट देगा। That means जो होता है, तो देखो अब मुझे क्या करना है, इसका मतलब जो होता है जो हमारे बीडी डायगोनल होगा, बीडी डायगोनल होगा तो उससे क्या करेगा, ये बीडी डायगोनल जो होता है इसे हाफ में बांट देगा। इसका मतलब है कि हमको क्या निकालना है, एसी लाइन सेगमेंट का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर निकालना है। क्या निकालना है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर निकालना है। तो हम क्या करेंगे, ए को एज ए सेंटर लेके और एसी से, एसी के हाफ से ज्यादा लेंगे। That means समझो, सुनो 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 सुनो, एसी का जो लेंथ है मतलब एट सेंटीमीटर कहते हैं, मान लेते हैं हम एट सेंटीमीटर का टोटल इसकी लेंथ एट सेंटीमीटर तो इसके हाफ कितना हो गया, फोर हो गया, तो हम फाइव सिक्स सेवन मतलब जो भी हो उससे उतना रेडियस लेके, एज रेडियस लेके एक आर्क कट करेंगे, ठीक है। तो देखो मान लेते हैं, देखो हमारा कितना है यहाँ पे, तो फोर्थ है, ये हमारा एट है, तो फोर से ज़्यादा लेंगे, ठीक है, फोर से ज़्यादा मान लेते हैं हम फाइव सिक्स ले लेते हैं, ठीक है, चलो सिक्स कोई दिक्कत नहीं है, सिक्स ले लिया, आप कुछ भी ले सकते हो, फोर से ज़्यादा लेना है, ठीक है, मतलब जो भी आपका लाइन सेगमेंट है उससे ज़्यादा थोड़ा सा, उसके हाफ के ज़्यादा, उससे ज़्यादा नहीं, उसके हाफ के ज़्यादा, अगर एट है तो उसके हाफ क्या होगा, फोर, मतलब फोर से ज़्यादा ले सकते, फाइव सिक्स जो भी लेना है ले सकते हो, ठीक है। तो अब क्या करोगे, ए को एज ए सेंटर लो, किस लिए, क्योंकि हमको एसी लाइन सेगमेंट का बाइसेक्टर फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो देखो ए को एज ए सेंटर लेके ऊपर की तरह एक आर्क कट करेंगे, ठीक है, कट हो गया। उसी तरह सी को एज ए सेंटर लेके एक आर्क कट करेंगे, ठीक है, तो हमारा एक यहाँ पे दो आर्क इंटरसेक्ट हो गया। उसी तरह सेम क्या करें, सी को एज सेंटर लेके नीचे एक आर्क कट करेंगे, ठीक है। उसके बाद उसी तरह ए को एज सेंटर लेके जो होता है और सेम रेडियस का एक आर्क कट करेंगे, जहां पे हमारा दोनों आर्क इंटरसेक्ट हुए, यहाँ पे और यहाँ पे। अब इस दोनों पॉइंट को इंटरसेक्ट करेंगे तो हमारा जो है एसी का बाइसेक्टर मिल जाएगा, एसी का बाइसेक्टर मिल जाएगा, ठीक है। ये थोड़ा सा लाइन अलग की तरह चल गया ना, इसको थोड़ा सा रफ कर देते हैं। तो देखो, ठीक है, तो देखो तो ये आपका क्या हो गया, तो हमारा क्या मिल गया, ये एसी का बाइसेक्टर, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, यहाँ पर 90 डिग्री है। आप सभी जानते हो कि दोनों डायगोनल्स होते हैं एक दूसरे का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करते हैं। That means ये टोटल एट था, मान लेते हैं हमारा ये ओ पॉइंट है, तो ये भी ओ ए कितना हो गया, फोर हो गया, ये भी फोर हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, अब हमें क्या करना है, अब यह हमको क्या चाहिए, यहाँ पे जो होता है ये फोर हो गया, ये डायगोनल कितना था, ये डायगोनल कितना चाहिए, ये डायगोनल कितना होना चाहिए। देखो अब एक और बात समझो, मेरे बात समझो कि एसी जो डायगोनल है, सॉरी ये बीडी मान लेते हैं, यह हमारा बीडी है, ठीक है, समझो ना पहले, बीडी है, ठीक है। बीडी डायगोनल जो है एसी को टू इक्वल पार्ट में बांट देता है, ठीक है। तो एसी भी बीडी को दो इक्वल पार्ट में बांटेगा कि नहीं बांटेगा, बांटेगा कि नहीं बांटेगा, ये भी क्या करेगा, दो इक्वल पार्ट में बांट देगा। That means जो है अगर ये फोर, ये टोटल हमारा सिक्स है तो थ्री ऊपर हो जाएगा, थ्री नीचे होगा, ठीक है, ठीक है, समझ रहे हो कि नहीं मेरी बात को समझो, एक बार और समझो कि देखो rhombus की जो डायगोनल होता है ना, वह दोनों एक दूसरे को परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करते हैं। इसका मतलब जो होता है अगर बीडी जो है एसी को टू इक्वल पार्ट में परपेंडिकुलर बाइसेक्ट कर दिया तो एसी भी ये चुप रहने वाला नहीं है, ये भी क्या कर रहा है, बीडी को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देगा परपेंडिकुलर पार्ट में। That means बी ओ जो है वह इक्वल होगा डी ओ को। अब हमारा जो है बी इसमें इस लाइन पे कहाँ होगा और डी जो होता है इस लाइन पे कहाँ होगा, अब हमें सोचने की बात है। तो हम क्या करेंगे, स्केल उठाएंगे और यहाँ से, क्योंकि यह हमारा टोटल सिक्स है तो इसमें थ्री ऊपर, थ्री ऊपर मार्क करेंगे, थ्री नीचे मार्क करेंगे, ठीक है। तो देखो थ्री, तो देखो हमारा थ्री यहाँ पे हो गया, देखो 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 जी देखो थ्री है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर ओ पे सेंटर रख के यहाँ पे थ्री कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे भी थ्री, क्योंकि एसी भी चुप रहने वाला में से नहीं है। वो कह रहा है अगर आप जो है मुझे दो भागों में बांट दिया तो मैं क्यों नहीं आपको बांट, बाइसेक्ट कर सकता, क्यों नहीं बांट सकता हूँ। तो ये भी क्या कर रहा है, बी डी को ए सी जो है दो भागों में बांट दिया। डैट मीन्स जो है मान लेते हैं हमारा यह हमारा बी नहीं रहा, इसे मान लेते हैं बी डैश रहा, चलो बी डैश और ये हमारा डी डैश, लेकिन हमारा यह डी हो गया और ये हमारा बी हो गया, ठीक है। तो अब हमारा देखो ये भी थ्री हो गया और ये भी थ्री हो गया, तो देखो ये भी दो भाग में बट गया, ये भी दो भाग में बट गया और दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, यहाँ पर 90 डिग्री दोनों के बीच में बन गया। अब तो कोई दिक्कत नहीं। अब बस हम क्या करेंगे, इसके साथ लाइन को ज्वाइन कर देंगे, बी डी को ए बी, अब सभी पॉइंट मिल गया तो हम क्या करेंगे, लाइन ज्वाइन कर देंगे। तो देखो तो यहाँ पे ज्वाइन कर देते हैं और यहाँ पे इसे ज्वाइन कर देते हैं, ठीक है। और ये अब B C, B C line, B और सी को ज्वाइन कर देते हैं, ठीक है। तो देखो तो आपका दो डायगोनल दिया था, एक था एट सेंटीमीटर का, दूसरा था सिक्स सेंटीमीटर था, उसके हेल्प से आपने क्या कर दिया, एक rhombus क्रिएट कर दिया, ठीक है, बना दिया। तो देख लेते हैं इसका सभी साइड कितना होगा, ऑलमोस्ट इसकी सभी साइड फाइव सेंटीमीटर का, ये भी सभी सब फाइव सेंटीमीटर का दिया, पूछा नहीं लेकिन बता दे रहा हूँ आपको, इसकी सभी जो है rhombus की जो साइड की जो लेंथ होगा फाइव सेंटीमीटर, ओके। तो प्लीज़ दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट करता है दोस्तों। Okay, thank you friends.